पूजा अर्चना की जाती है यहां पर पंडिजी इन से चर्चा करेंगे आवंतिका इस्प्रेस की टेम मा के दरवार में आई है और पंडिजी से हम पूछेंगे किस प्रकार से इस जो पूजा होती है आज के जो गुप्त नौवरात्री के इस पर क्या महायोग बनते हैं बड़ा नल्खेडा के प्रसिद्ध मंदिर मा बगला मुकी के यहां पर हमेशा भगतों का ताता लगा रहता है ये एक प्राचीन पांडव कालीन सिद्ध पीट है गुप्त नौवरात्र चल रहा है जिसमें कई श्रद्धालों अपनी मनत लेकर आते हैं मा बगला मुकी के दरबार में जो भी भगताता है अपनी मुरादे पूरी करके जाता है बगला मुकी मंदर के पुजारी से अवंतिका एक्सप्रेस न्यूज एडिटर सुमेर सिंग सुलंकी ने खास बात चीत की जिसमें पुजारी जी ने माता जी के मंदर के विश्रे में कई बात बताई अज पंडिटी सेर्चा करेंगे कि गुप्त नौर आत्री के महाईयोग में किस प्रकार से पुजारी न यापर की जाती है पंडिटी क्या है कि पंड़ों के समय का है यहां बगला मुकी स्वयंबू विराजबान है मा के कई भक्त अपने तंत्र मंत्र को सिद्ध करने के लिए नवरात्री में माता की यहां एक विशेश प्रकार की पूजा करते हैं यहां पर कई भक्त पूजा, पाठ, हवन, यग्य कराते हैं और माता को खास करके पीली, चुनहरी चड़ाए जाती है पुजाली जी ने कहा कि जो भी भक्त सचे मन्द से मा के दर्शन करने आता है और जो मुरादे लेकर आता है मा उसकी मुरादे पूरी करती है यह नलखिडा का प्रसद्ध मंदर काली सिंद नदी की किनारे विद्यमान है, यह एक तांतरिक शक्ति पीठ है यहां मंदर प्रांगड में हनमान और भैरव सहित और भी मंदिर है उजयन के बाबा महाकाल से लगभग 100 किलमेटर दूर यह बगला मुखी का मंदर एक प्रसद्ध और चबतकारी मंदिर है सेवाई देते हैं पंडिजी हैं इनसे भी पूछेंगी कि गुप्त नवरातरी का क्या महायोग बनता है जिसमें दर्सन अविलासियां पर दर्सन करने आते हैं गुप्त नवरातरी में दस महाध्या की पुजा होती है माता का अठवा इस्थान इसमें आता है बुगला मुखी का